पबजी और सब्ज़ी में बस थोड़ा ही अंतर है। पबजी को हम पढ़ाई छोड़कर खेलते हैं और नौकरी न मिलने पर जिसे हम बेचते हैं, उसे कहते हैं सब्ज़ी। सोनू बोला मोनू से, यार, जीवन का असली सुख किसे कहा गया है? मोनू बोला, भाई, सर्दी में आलू के पराठे खाने के बाद धूप में मगरमच्छ की तरह पड़े रहने में जो मज़ा है, उसे ही जीवन का असली सुख कहा गया है। फ़िल्मों में हीरो चाहे कितना भी बेरोजगार रहे, उसकी एक गर्लफ्रेंड तो होती ही है, और वह भी अमीर बाप की बेटी। बाकी आप तो मेरा इशारा समझ ही गए होंगे। राजू बोला, हेलो अंकल, नमस्ते, सिमरन घर पर है? अंकल बोले हाँ है बेटा, बोलो क्या काम है, मैं बोल दूँगा। राजू बोला, अंकल उसे बोलना, जा सिमरन जा, जी ले अपनी ज़िंदगी। पप्पू को रात के अंधेरे में चोरों ने पकड़ लिया और जमकर धुनाई की। चोर बोला, ये हाथ मुझको दे दे पप्पू। पप्पू बोला, हाथ ले ले भाई, पर सुबह सुबह सफ़ाई करने ज़रूर आ जाइयो। चोर बेहोश। पिंकी बोली, अरे बहन, रात को तो मैं डर गई। चिंकी बोली, क्यों, भूत देखा क्या? पिंकी बोली, नहीं, रात को सपने में कोई मुझे चाकू मार रहा था। चिंकी बोली, अरे सपने के बारे में टेंशन मत ले। पिंकी बोली, क्यों? चिंकी बोली, अगर सपने सच होते तो मेरी शादी कब की हो चुकी होती। राहुल गांधी घर पर बैठे मूंगफली खा रहे थे। तभी उनके घर मंत्री आए और बोले, सर, हम चारों तरफ़ से घिर गए हैं। राहुल बोले, किसने घेरा? मंत्री बोले, अरे दुश्मन सीमा पर गोलीबारी कर रहे हैं। राहुल बोले, तो सीमा से कहो कुछ दिन घर पर ही रहे।